एक्चुअली में क्या है कि हर बच्चे का कॉन्सेप्ट होता है, सर English को कैसे सीखे, कैसे बोले, लॉजिक क्या है, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है। आज हमें पढ़ना है use of was were, was were का यूज कैसे करना है, कैसे नहीं करना है, कॉन्सेप्ट क्या है, जड़ क्या है, कहीं नहीं भटकना है, सिर्फ कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, अड़े रहिए, पढ़ाऊंगा नहीं कॉन्सेप्ट दूंगा। मैंने क्या कहा बाबू, आपका कॉन्सेप्ट क्या है, use of was were. हमें was were का कॉन्सेप्ट जानना है। एक्चुअली में was were है क्या चीज। सबसे पहली चीज was were है हमारा पास्ट। क्या कहा बाबू, was were है हमारा पास्ट। पास्ट को क्या कहते हैं, जैसे कि आपको पता भूतकाल। कैसे भाई, was were क्या आपका पास्ट है। अच्छा, सबसे पहली चीज हमें ये चीज पढ़ना है सर, was were की जो आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी का मतलब क्या होता है, पहचान। क्या होता है, पहचान। पहचान क्या है सर, was were को जो पहचाना जाता है वो पहचाना जाता है था, थी, थे। कैसे भाई, था, थी, थे। जब मैंने क्या कहा, और ये आपका यूज होगा विदाउट मेन वर्ब। क्या कहा बाबू, विदाउट, इसमें कोई मेन वर्ब नहीं होगा, was were he main verb बनेगा, was were के बाद कोई मेन वर्ब नहीं होगा। कहने का मतलब पास्ट में किसी को एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दी थी तो तुम्हारा was were का यूज हुआ था। कैसे सर, जैसे कि मैंने कहा आप गरीब थे, मैंने आप गरीब, आप गरीब थे, मैंने आपके बारे में बताया था कि आप गरीब थे, आपके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दी थी, तो was were का यूज, was, was were का यूज आपको देखो यहां पर मैंने क्या कहा, was and were, was and were, was were का यूज, was were के बाद आएगा आपका नाउन, was were के बाद आएगा क्या आपका एडजेक्टिव। क्या आएगा, एडजेक्टिव। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। और ये दोनों चीज क्या करता है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है जी। क्या देता है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। एक लिख लीजिए, पढ़ा नहीं रहा, कॉन्सेप्ट है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देगा। तो हर एक चीज को आपको लिख लेना है, पढ़ा नहीं रहा भाई, कॉन्सेप्ट है। यहां पर मैंने क्या कहा, use of was were, was were क्या है आपका पास्ट है सर, आइडेंटिटी क्या है, था, थी, थे। यहां पर मैंने क्या कहा, was were, was were आपका क्या बनाएगा, क्या देता है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है विदाउट मेन वर्ब। ये was were ये आपका क्या बन जाएगा, इसमें मेन वर्ब बन जाएगा। जब इसके बाद आपका नाउन या फिर कोई एडजेक्टिव आ जाए तो क्या बन जाएगा आपका was were, main verb. तो was were के बाद कोई मेन वर्ब नहीं होगा, was were ही आपका क्या होगा, मेन वर्ब होगा। अच्छा एक चीज और, अच्छा मैंने क्या कहा, was were, was were क्या है आपका पास्ट है। अच्छा अब यहां पर इसको सेंटेंस के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं एक्चुअल में है क्या। एक चीज और देखो, सबसे पहली चीज जो आपका was है, was क्या है आपका सिंगुलर है। क्या है जी, सिंगुलर। अच्छा was सिंगुलर है तो आपका जो were, were क्या है फिर, were है आपका प्लूरल। क्या है, were है प्लूरल। अच्छा मैंने क्या कहा, was singular were plural. Sir use कैसे होगा, यदि आपका सब्जेक्ट है ही, यदि है सी या फिर इट या फिर एनी वन नेम है, कोई राम है या फिर आपका रानी है, कोई भी एनी वन नेम, तो इनके साथ क्या आता है आपका was आता है। क्या आता है, was आता है। अच्छा मैंने क्या कहा, क्या आता है, was आता है। उसके बाद मैंने क्या कहा, यदि सब्जेक्ट आपका यू है, वी है या फिर आपका दे है या फिर आपका any two name, any two name का मतलब होता है जैसे कि मैंने क्या कहा, प्रिया, Priya and Suman, Priya and Suman, तो इनके बाद क्या आएगा आपका? वर आएगा। क्या आएगा? वर आएगा। क्यों सर, रीजन क्या है? क्योंकि आपका जो was है, आपका जो was है, was क्या है आपका? सिंगुलर। Was क्या है आपका? सिंगुलर। अच्छा, तो सब्जेक्ट क्या है आपके? सब्जेक्ट भी है सिंगुलर। क्या है जी? सब्जेक्ट भी क्या है आपके? सिंगुलर। तो सिंगुलर के साथ सिंगुलर, कैसे सिंगुलर के साथ सिंगुलर? सिद्धांत याद है ना, सिद्धांत क्या है? सिंगुलर के साथ सिंगुलर, प्लूरल के साथ प्लूरल। कैसे सर? यदि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर ही वर्ब चाहिए, यदि प्लूरल सब्जेक्ट है तो प्लूरल ही क्या चाहिए? वर्ब चाहिए। अच्छा जी, उसके बाद you we they any two name, ये क्या है आपके? प्लूरल सब्जेक्ट है। क्या है? प्लूरल सब्जेक्ट है, तो वर्ब क्या है आपका? प्लूरल है। क्या है? प्लूरल है, तो प्लूरल के साथ प्लूरल। तो एक एक चीज को लिख लेना, स्क्रीनशॉट ले लो, मुझे देखने की जरूरत नहीं है। यहां पर कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, पढ़ा नहीं रहा, कॉन्सेप्ट है। मैंने क्या कहा बाबू, यहां पर was क्या है? सिंगुलर है, were क्या है? प्लूरल है। तो ही सी इट जो सब्जेक्ट है वो सिंगुलर, was भी सिंगुलर, तो इसके साथ क्या आएगा आपका? सिंगुलर, सिंगुलर के साथ सिंगुलर। तो यहां पर you we they any two name क्या है? प्लूरल, तो were क्या है? प्लूरल, प्लूरल के साथ क्या भाई? प्लूरल। आगे देखो, यहां पर यह चीज समझना है हमें, was were का यूज कैसे होगा। Was were का यूज होता पास्ट में, तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। Is M R है प्रेजेंट और was were क्या है? पास्ट। Is M R का ही पास्ट है बाबू was were. मैंने क्या कहा, सबसे पहली चीज, अच्छा जी, मैंने एक सेंटेंस कहा जैसे कि मैं गरीब था। मैंने क्या कहा, मैं गरीब था, तो मैंने कह दिया I was, I was poor, I was poor, मैं गरीब था। तो मेरे बारे में किसी ने एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया था। मैंने क्या कहा, मैं गरीब था, तो मैंने जो है अपने बारे में क्या दिया, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया। कैसे सर? क्योंकि मैं यहां पर कोई काम नहीं कर रहा, यहां पर मैं कोई एक्शन नहीं कर रहा, यहां पर मैं कोई काम नहीं कर रहा, मैं खेल नहीं रहा था, मैं टीवी नहीं देख रहा था, सिर्फ मैं गरीब था। मैंने अपने बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया, मैंने बारे में एक्स्ट्रा बताया, मैं क्या था, गरीब था। अच्छा जी, उसके बाद मैंने क्या कहा, you were, you were player, you were player, आप क्या थे, खिलाड़ी थे, आप खिलाड़ी थे, आप खेल नहीं रहे थे, आप खिलाड़ी थे, सिर्फ इतना बताया है, आप खिलाड़ी थे। हमने ये नहीं कहा कि आप मैच खेल रहे थे, ये नहीं कहा। हमने क्या कहा, आप खिलाड़ी थे, आपके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया था कि आप खिलाड़ी थे पास्ट में। अच्छा, उसके बाद मैंने क्या कहा, she, she was honest, she was honest. अच्छा, she was honest, इसका क्या मतलब है सर? इसका मतलब क्या हुआ, वह ईमानदार थी। अब देखो यहां पर वह जो काम नहीं कर रहा, यहां पर वह जो काम, यहां पर जो सब्जेक्ट है सी, ये कोई काम नहीं कर रही, तो यहां पर क्या होगा, यहां पर इसके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दी जा रही है, वह क्या थी, ईमानदार थी। तो यह चीज आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद, उसके बाद मैंने क्या कहा, यहां पर मैंने कह दिया ही He was, he was a teacher, he was a teacher, वह एक अध्यापक था, वह एक अध्यापक था। हमने उसके बारे में बताया किसी को, वह क्या था, एक अध्यापक था। वह काम नहीं कर रहा था, सिर्फ वह अध्यापक था। हमने उसके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया। तो ये क्या हुआ आपका सिंपल सेंटेंस। क्या हुआ जी, सिंपल सेंटेंस। थोड़ा सा साफ लिखता हूं, सिंपल सेंटेंस। ठीक है भाई, क्या है सिंपल सेंटेंस। अच्छा, एक हो गया, दो, तीन, चार, ये चारों क्या है आपके सिंपल सेंटेंस है। अब हमें देखना negative sentence. Sir negative sentence को बनाने का प्रयास करते हैं। एक्चुअली में नेगेटिव सेंटेंस है क्या, तो इसमें आपका जब is M R या was were के बाद कोई नाउन आता है या फिर कोई एडजेक्टिव आता है तो उसमें क्या होता है, was were बन जाता मेन वर्ब। तो यहाँ पर क्या होता है फिर, यहाँ पर इसके बारे में, किसी सब्जेक्ट के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया जाता है, सब्जेक्ट कोई काम नहीं करता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर वह गरीब है, तो वह गरीब है ना, तो उसके बारे में बताया जा रहा है कि वह गरीब है, वह कोई काम नहीं कर रहा, तो उसके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दिया, लेकिन वो प्रेजेंट में दिया, यहां पर दे रहे हैं पास्ट में, क्योंकि is M R है प्रेजेंट, was were है पास्ट। यहां ध्यान दीजिए, मैंने क्या कहा, नेगेटिव। नेगेटिव सेंटेंस में क्या होगा, यदि हमने कर दिया was, यहां पर कर दिया मैंने were, तो दोनों के साथ क्या आ जाएगा आपका नोट आ जाएगा। क्या भाई, यहां पर नोट आ जाएगा। तो was were के साथ क्या आएगा आपका नोट आएगा। तो यहां पर यह चीज आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि मैंने क्या कहा, मैंने यहां पर कह दिया, अच्छा इनके पहले क्या आएगा, सब्जेक्ट आएगा। क्या आएगा, सब्जेक्ट आएगा। इसके बाद क्या आएगा, कोई ना कोई अदर वर्ड आएगा। मैंने क्या कहा, जैसे कि मैंने यहां पर कर दिया I was not happy, I was not happy, मैं खुश नहीं था। मैंने नोट का यूज कर दिया, मैं खुश नहीं था। और मैंने यहां पर कर दिया we, we were not, we were not clever, we were not clever, हम चालाक नहीं थे, हम चालाक नहीं थे, नेगेटिव सेंटेंस है। उसके बाद मैंने क्या कहा यहां पर, यहां पर मैंने कर दिया Ram was not a student, Ram was not a student. तो यहां पर राम विद्यार्थी नहीं था, तो ये नेगेटिव सेंटेंस है, नकारात्मक वाक्य। कैसे सर, जब हमने was were के साथ नोट का यूज कर दिया तो सेंटेंस का भाव क्या है, नेगेटिव है, तो नेगेटिव स्टेटमेंट बना रहा है। जहां नेगेटिव स्टेटमेंट है वहीं आपका नेगेटिव सेंटेंस है। लिख लो भाई, मुझे देखो मत, कॉपी पेन निकाल लो। मैंने क्या कहा यहां पर, I was not happy, मैं खुश नहीं था। We were not clever, हम चालाक नहीं थे। और Ram was not a teacher, sorry Ram was not a student, Ram विद्यार्थी नहीं था। अब हमें देखना है यहाँ पर इंटरोगेटिव सेंटेंस। तो इंटरोगेटिव सेंटेंस को समझने का प्रयास करते हैं। एक्चुअली में इंटरोगेटिव सेंटेंस है क्या चीज, आपको पता होना चाहिए कि इंटरोगेटिव सेंटेंस में हमेशा हेल्पिंग वर्ब को आगे रखा जाता है। क्यों सर, was were इसमें बन जाता है हेल्पिंग वर्ब। क्यों सर, क्योंकि यहां पर इंटरोगेटिव सेंटेंस के द्वारा क्वेश्चन को आस्क किया जाता है। क्या किया जाता है, क्वेश्चन को आस्क किया जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है। जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो बिना हेल्पिंग वर्ब के क्वेश्चन पूछा ही नहीं जा सकता, तो हेल्पिंग वर्ब पहले चाहिए सर। मैंने क्या कहा यहां पर, मैंने क्या कहा, इंटरोगेटिव, Interrogative sentence. Interrogative sentence में सबसे पहले क्या चाहिए? हेल्पिंग वर्ब चाहिए, उसके बाद चा-, क्या चाहिए? सब्जेक्ट चाहिए, उसके बाद चाहिए अदर वर्ड, उसके बाद चाहिए question mark, the mark of interrogation. क्या कहा बाबू? The mark of interrogation. अच्छा, मैंने क्या कहा? हेल्पिंग वर्ब क्या है? हेल्पिंग वर्ब है आपकी was, was और were. क्या है? Was और were. अच्छा, was सिंगुलर है, were क्या है? प्लूरल। मैंने क्या कहा? जब सब्जेक्ट होगा प्लूरल तो were लगेगा, जब सब्जेक्ट होगा सिंगुलर तो was लगेगा। कैसे सर? जैसे कि मैंने क्या कहा, क्या आप ईमानदार थे? क्या आप ईमानदार थे? तो मैंने कह दिया were, were you honest, were you honest, क्या आप ईमानदार थे। क्या मैं खिलाड़ी था? क्या मैं खिलाड़ी था? तो was I, was I player, was I player, क्या मैं खिलाड़ी था। उसके बाद मैंने क्या कहा, was he, was he rich, क्या वह अमीर था। उसके बाद मैंने क्या कहा, were they teachers, were they teachers, क्या वे अध्यापक थे। तो यहां पर यह चीज देखो, मैंने was were का प्रयोग किया आगे, क्यों सर? क्योंकि इंटरोगेटिव सेंटेंस मैं क्वेश्चन को आस्क कर रहा हूं। कैसे सर? क्या आप ईमानदार थे, मैं पूछ रहा हूं, क्या आप ईमानदार थे। तो मैंने थे का क्यों यूज किया? क्योंकि were का यूज है। क्या है? were का यूज है। यहां पर was I player, क्या मैं खिलाड़ी था। उसके बाद है was ही रिच, क्या वह अमीर था। उसके बाद है were they teachers, क्या वे अध्यापक थे। तो इंटरोगेटिव सेंटेंस है। क्या है बाबू? Interrogative sentence. इंटरोगेटिव सेंटेंस में सबसे पहले होगा हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद होगा सब्जेक्ट, उसके बाद होगा कोई ना कोई अदर वर्ड, नाउन या फिर एडजेक्टिव। अच्छा, यहां पर हो गया इंटरोगेटिव सेंटेंस, हो गया फिनिश। उसके बाद है इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव। क्या है बाबूजी? इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव। कहने का मतलब क्या है? इंटरोगेटिव तो होगा, प्लस के आपका नेगेटिव भी होगा, प्लस प्लस के आपका नेगेटिव भी होगा। कैसे सर? जैसे कि मैंने कहा इंटरोगेटिव के लिए हेल्पिंग वर्ब आता आगे, उसके बाद है सब्जेक्ट, उसके बाद आएगा आपका नोट, नोट के बाद क्या आएगा? अदर वर्ड के बाद क्या आएगा? Interrogation mark, the mark of interrogation. पढ़ा नहीं रहा, कॉन्सेप्ट है, कॉपी पेन निकाल लीजिए। मैंने क्या कहा, हेल्पिंग वर्ब क्या है आपका, आपको पता ही है, was and were, was and were. कैसे सर? जैसे कि मैंने क्या कहा, क्या हम विद्यार्थी नहीं थे, क्या हम विद्यार्थी नहीं थे, तो मैंने यहां पर कर दिया तो were, were we not, were we not students, were we not students, क्या हम विद्यार्थी नहीं थे। अच्छा, मैंने क्या कहा, was I, was, was, was I not a teacher, was I not a teacher, was I not a teacher, क्या मैं अध्यापक नहीं था। उसके बाद मैंने क्या कहा, were, were you not dishonest, were you not dishonest, क्या तुम बेईमान नहीं थे, क्या तुम बेईमान नहीं थे। उसके बाद मैंने क्या कहा, was, Was Ramesh, was Ramesh not my friend, was Ramesh not my friend, क्या रमेश मेरा दोस्त नहीं था? क्या कहा बाबू, क्या रमेश मेरा दोस्त नहीं था? तो ये है आपका इंट्रोगेटिव प्लस नेगेटिव। मैंने क्या कहा, जब इंट्रोगेटिव की बात आती है तो क्वेश्चन को आस्क किया जाता है, जब क्वेश्चन को आस्क किया जाता है तो आपका जो हेल्पिंग वर्ब है वो, वो सब सेंटेंस में सबसे पहले आता है। जैसे कि मैंने कहा, कहा क्या कहा यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है सब्जेक्ट नोट, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब के साथ नोट भी है तो इंट्रोगेटिव प्लस नेगेटिव है, interrogative plus negative, were helping verb not, was not, were not, was not, ठीक है। अगर यहाँ पर नोट नहीं होगा तो इंट्रोगेटिव बन जाएगा, यदि नोट लगा दिया तो इंट्रोगेटिव प्लस नेगेटिव। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए, एक एक चीज को लिख लेना है, एक एक चीज का कॉन्सेप्ट आपके पास होना चाहिए। Okay, thank you, take care.